चाय के साथ कुछ इस तरह की चटपटी, तीखी, खट्टी, मीठी सी नमकीन खाने को मिल जाए तो चाय का जो मज़ा है फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा आता है। तो आज मैंने मक्का पोहे यानी कि कॉर्न फ्लेक्स की नमकीन बनाई है। यह वह कॉर्न फ्लेक्स नहीं है फ्रेंड जो हम दूध में डालकर खाते हैं, यह एक तलने वाला अलग से रॉ कॉर्न फ्लेक्स आता है, उसकी नमकीन है। तो आप देख लो मैंने कितनी हेल्दी तरीके से बनाई है और बहुत ही क्रिस्पी बनेगी। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, मेरे साथ बने रहिएगा। तो इस तरह की जो नमकीन है आप घर पर ही बनाकर तैयार कर लोगे। आधा घंटे में ढेर सारी नमकीन बनके तैयार हो जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स रेसिपी स्टार्ट करते हैं। हाय एवरीवन, I hope आप सभी ठीक होंगे। मेरे channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। नमकीन बनाने के लिए ये देखिए फ्रेंड्स मैंने यह कॉर्नफ्लेक्स लिया है। आप देखो कच्चा वाला कॉर्नफ्लेक्स है, इस तरह से पैकेट में भी आता है और खुला भी आता है। आपको जो भी लेना है वो ले सकते हैं, जरूरी नहीं है कि आप पैकेट वाला ही यूज करें। और यह जो नमकीन है फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी बनती है। इसके कॉर्न जो है बहुत ही क्रिस्पी रहते हैं। तो इसे आप तलेंगे तो तलने के लिए मैंने पहले से ऑयल गर्म कर लिया है, इसे थोड़ा सा चेक कर लेंगे। तो आपने देखा कॉर्नफ्लेक्स जैसे ही मैंने डाला तो एकदम यह ऊपर तक नहीं आया। तो इसे तलने के लिए फ्रेंड्स हमें जो ऑयल है अच्छा धुआंधार गर्म करना पड़ता है, तभी ये जो कॉर्नफ्लेक्स है बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। तो इसे मैं अभी और गर्म कर लेती हूँ। और अब ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है, इसमें कॉर्नफ्लेक्स डालेंगे। तो आपने देखा फ्रेंड्स कॉर्नफ्लेक्स डालते से ही कैसे ऊपर तक आ गया है। और अब फ्लेम को थोड़ा सा मीडियम कर लेंगे। तो इसे हम इस तरह से तल लेंगे, जैसे ही झाग आना खत्म हो जाए आप इसे निकाल लें, ज़्यादा भी ना तले नहीं तो यह जल जाएंगे। और तलने के बाद इसे थोड़ा ठंडा करके एक बार चेक कर लें कि यह अच्छे क्रिस्पी हुए हैं कि नहीं। आप खाकर देख सकते हैं या थोड़ा सा क्रश करके देख सकते हैं। अगर आपको लगे कि बिल्कुल अच्छा क्रिस्पी आवाज़ आ रही है तो आप फिर से और तलें, नहीं तो आप ऑयल को थोड़ा और गर्म करें। तो आप देख रहे हो जो ऑयल है कितना अच्छे से गर्म हुआ है। जैसे ही हम कॉर्नफ्लेक्स डालते हैं पूरा उठकर ऊपर आ जाता है एक साथ ही। तो इसी तरह का आप ऑयल गर्म करें तो जो नमकीन है बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। और इस तरह से हम जाली पर निकालेंगे, जिससे क्या है इसमें जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाता है। और फ्रेंड्स यह जो नमकीन है बहुत टेस्टी बनती है, एक बार जरूर ट्राई करें। तो इसे हम इस तरह से दूसरी छलनी में भी रख देंगे थोड़ी देर के लिए, जिससे क्या है इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाएगा। और इसी तरह हम बाकी का कॉर्नफ्लेक्स तल लेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आधा पैकेट कॉर्नफ्लेक्स लिया है। आपको जितनी नमकीन बनानी है, जितने इंग्रेडिएंट्स यूज करने हैं इसमें, वह उतनी ही मात्रा में इंग्रेडिएंट्स लें। तो इस तरह से हम पूरा कॉर्नफ्लेक्स तलेंगे। तलने के बाद आधा पैकेट ये देखिए फ्रेंड्स लगभग इतना हो चुका है। तो आप अपने हिसाब से कॉर्नफ्लेक्स को तलें और तलने से पहले एक बार कॉर्नफ्लेक्स को छान लें, क्योंकि पैकेट में थोड़ा चूरा आता ही है तो वह निकल जाए। ज़्यादा चूरा वाला कॉर्नफ्लेक्स यूज ना करें। अब इस कढ़ाई में से मैंने सारा ऑयल निकाल लिया है। अब इसमें हम 1 टेबल स्पून ऑयल डालेंगे और इसमें हम इस तरह से कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। तो मैं इसमें काजू बादाम डाल रही हूँ। बादाम को भूनने में थोड़ा टाइम लगता है तो इसलिए मैं थोड़ी देर इसे भून लूँगी। उसके बाद अब इसमें हम यह काजू डालेंगे। तो काजू को भी अच्छा क्रिस्पी होने तक भून लेना है।
और ड्राई फ्रूट्स भूनने के लिए आप फ्लेम को मीडियम लो रखिएगा, हाई फ्लेम पर भूनोगे तो अच्छे क्रिस्पी बेक नहीं होंगे। अब लास्ट में इसमें हम थोड़ी सी किशमिश डालेंगे और फ्लेम को बंद कर देंगे। बस इसी में 1 से 2 मिनट किशमिश को भूनने के बाद इन्हें हम इस तरह से छलनी में निकाल लेंगे, जिससे इसमें भी थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाएगा। और अब इसी कढ़ाई में हम लगभग यह आधा कप मूंगफली लेंगे और मीडियम लो फ्लेम पर इसे लगातार चलाते हुए अच्छा क्रिस्पी होने तक बेक कर लेंगे। और यहाँ पर मेरे को थोड़ा ऑयल कम लग रहा था तो मैं 1 टीस्पून ऑयल का और यूज़ कर रही हूँ। तो आप देख लो फ्रेंड, मैंने हो सके उतना ऑयल कम ही यूज़ किया है। तो आप घर पर ही बहुत ही हेल्दी तरीके से जितना चाहो उतना नमकीन बना सकते हो। तो यहाँ पर मूंगफली जो है वो भी अच्छे से क्रिस्पी बेक हो चुकी हैं, तो इन्हें भी छलनी पर निकाल लेंगे। और इसी कढ़ाई में हम यह आधा कप सूखा नारियल लेंगे, जिसे आप देख रहे हो मैंने पतले पतले स्लाइस में कट कर लिया है। 25 से 20 यहाँ पर करी पत्ते डालेंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पर इन सभी चीज़ों को हमें भूनना है अच्छा क्रिस्पी होने तक। और इन दोनों चीज़ों को आप बिल्कुल लो फ्लेम पर ही भूनें, जिससे क्या है या जले ना, क्योंकि नारियल भी हमने बिल्कुल पतला पतला कट किया है। और अब यह नारियल और करी पत्ते दोनों भुन चुके हैं, तो इन्हें निकाल लेंगे। और वापस से इसी कढ़ाई में हमें 2 कप मुरमुरे लेने हैं और इन मुरमुरों को भी हमें अच्छा क्रिस्पी बेक कर लेना है मीडियम लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए। ऑयल का यूज़ अब बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि बिना ऑयल के भी मुरमुरे काफ़ी अच्छे बेक हो जाते हैं। तो नमकीन में जो मसाला यूज़ होगा उसकी भी तैयारी कर लेते हैं। तो एक जार में हमें 3 टीस्पून शुगर लेनी है, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, इसका कलर अच्छा होता है, तीखा भी नहीं रहता है, हाफ टी स्पून काला नमक, स्वाद अनुसार सफ़ेद नमक, 1.5 टीस्पून चाट मसाला। तो चाट मसाले में भी नमक रहता है, इसलिए आप सफ़ेद नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। थोड़ी सी हींग, 10 से 12 काली मिर्ची और सभी को पीस लेंगे। और यहाँ पर जो हमने तैयार किया है सारी नमकीन को मिक्स करेंगे। तो एक बड़े से बर्तन में आप कॉर्नफ्लेक्स रखें, उसी में हमने जो ड्राई फ्रूट्स भुने थे वह भी डालें, मूंगफली भुनी थी वह डालें, और फिर उसके बाद हमने नारियल और करी पत्ते भुने थे वह भी डालें और साथ में मुरमुरे डालें। तो यहाँ पर मेरा जो बर्तन था छोटा पड़ गया, तो मैंने बड़े भगोने में सारी चीज़ें ट्रांसफ़र कर ली हैं। और हमने जो मसाला पीस के रखा है वह भी डाल दें। तो मसाला आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स आपने देखा जो हमने चीज़ें यूज़ की हैं वह कितनी हेल्दी हैं और कम तेल में बना हुआ या नमकीन है। तो आप एक बार ज़रूर यह रेसिपी ट्राई करें। आपके घर में जो भी मेहमान आता है उसे खिलाएं, बहुत ही सभी को पसंद आएगा, क्योंकि अभी रक्षाबंधन आ रहा है तो गेस्ट आएंगे ही सभी के घर में। तो एक बार यह नमकीन जरूर ट्राई करें। अब एयर टाइट कंटेनर में इसे हमें फिल करके रखना है, क्योंकि फ्रेंड्स बारिशों का सीजन है, इस सीजन में जो चीज़ें हैं बहुत जल्दी से सौगी हो जाती हैं। तो एयर टाइट कंटेनर लें और उसमें इस तरह से फिल करके रखें। तो फ्रेंड्स अगर आज की रेसिपी मेरी आपको पसंद आए तो प्लीज़ channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके भी बताएं कि आपको रेसिपी कैसी लगी। Thank you for watching my video. Bye and take care.